अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आपको पता है कि हमारा फैक्ट्स अबाउट टुडे सीरीज का एक सिलसिला चल रहा है, जिसके अंदर हम डेली बेसिस पे जो भी उस दिन की तारीख होती है उसके हवाले से जो कि पास्ट में वाक़यात रूनुमा हुए होते हैं या जो फेमस पर्सनैलिटीज़ की बर्थ्स एंड डेथ्स हो चुक हुई होती हैं उस डेट को उसको हम कवर कर रहे होते हैं। तो इसी हवाले से हमारी दो प्रीवियस वीडियोस जो हैं वो ऑलरेडी चैनल पे अपलोडेड हैं। उम्मीद है आपने उनको देख लिया होगा। अगर आपने अभी तक उनको नहीं देखा तो उनका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, काइंडली उनको देख लें। So now let's moving toward the 25th August historical facts. और हिस्टोरिकल फैक्ट्स के हवाले से 25th August की जहाँ तक बात है तो 25th August के जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उसमें 25th August 1609 को गैलीलियो गैलीली जो कि एक फेमस फिजिक्स थे, उन्होंने अपना जो टेलीस्कोप का इन्वेंटर भी थे, उन्होंने जो है ना टेलीस्कोप की डेमोन्स्ट्रेशन की थी वेनेशियन लॉ मेकर्स के सामने। वेनेशियन लॉ मेकर्स के सामने गैलीलियो गैलीली ने कब टेलीस्कोप की डेमोन्स्ट्रेशन की थी? 25th August 1609 को। Then इसके बाद सेकंड जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये आती है कि जो सिक्स एटीन ट्वेंटी फाइव में यूरोग्वाई, यूरोग्वाई बेसिकली कॉलोनी था ब्राज़ील की, तो यूरोग्वाई ने इंडिपेंडेंस हासिल की थी ब्राज़ील से twenty fifth of August eighteen twenty five को, और twenty fifth of August को ही यूरोग्वाई का नेशनल डे के तौर पे सेलिब्रेट किया जाता है। इसके बाद एक तीसरा एक इंपॉर्टेंट फैक्ट रिगार्डिंग 25th August ये है कि कैप्टन मैथ्यू वेब जो है वो पहले पर्सन बन गए कि जिन्होंने स्विम किया अक्रॉस द इंग्लिश चैनल और विदाउट एनी फिजिकल एड या किसी आर्टिफिशियल एड्स की uh, मदद लिए बगैर उन्होंने ये खुद ही अपने ऑन पर ये काम किया और इंग्लिश चैनल को जो है उन्होंने स्विम करके क्रॉस किया। और ये कहाँ से स्टार्ट किया? uh, तो travelling from Dover England to Calais France. Dover जो है इंग्लैंड का सिटी, पोर्ट सिटी है, वहाँ से लेके कैलाइस फ्रांस में तक इन्होंने ट्रेवल किया। और ये कितने टाइम में इन्होंने कवर किया था जी? Twenty four one hours forty five minutes में इन्होंने ये पूरा स्विमिंग करके अपना एरिया ये जो है क्रॉस किया था। तो कैप्टन मैथ्यू वेब थे जी जिन्होंने स्विमिंग करके फर्स्ट पर्सन बन गए जिन्होंने अक्रॉस इंग्लिश चैनल स्विम किया था। टोटल टाइम कितना लगा ये भी एमसीक्यूज आपसे पूछ सकता है। Twenty one hours forty five minutes लगे थे। और कहाँ से स्टार्ट किया था? डोवर इंग्लैंड से कैलाइस फ्रांस। इसके बाद twenty fifth of August nineteen fourteen के हवाले से एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है जो वर्ल्ड वॉर वन से रिलेटेड है कि जापान ने जो है वो डिक्लेयर कर दी थी वर्ल्ड वॉर वन के अंदर जापान ने डिक्लेयर कर दी war on Austro Austro Hungarian empire, और जापान जो है वो यूके की फोर्सेस का अलाइड बन गया था। तो ये ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त के पहले चार इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। Now moving towards the next slide. अगर हम आगे चलें तो हमें पता चलता है कि twenty fifth of August nineteen fourteen को वर्ल्ड वॉर वन के अंदर जर्मनी की फोर्सेस ने जो है वो कैप्चर किया था नेमोर जो बेल्जियन सिटी था उसको कैप्चर किया था। इसके अलावा ये बेसिकली दो दिन में हुआ था, पार्शली twenty fourth of August को कैप्चर हुआ था और पार्शली जो है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को कैप्चर हुआ था। इसके अलावा दूसरी जो एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई थी जो वर्ल्ड वॉर टू से पहले, और ये शायद वर्ल्ड वॉर टू की इनिशिएट होने की रीजन बनी थी कि जब नाजी जर्मनी ने अटैक कर दिया था पोलैंड के ऊपर, तो इसी जो एश्योरेंस थी, ये जो इसी पैक्ट था, इसको इन्वोक करते हुए यूके जो है वर्ल्ड वॉर टू के अंदर शामिल हो गया और उसने वॉर डिक्लेयर कर दी अगेंस्ट Nazi Germany. So twenty fifth of August 1939 को क्या हुआ था कि फॉर्मेशन ऑफ अलायंस हुआ था बिटवीन यूके एंड पोलैंड, और ये एश्योरेंस दी गई थी यूनाइटेड किंगडम की तरफ से कि अगर उसको एक्सटर्नल एग्रेशन का सामना करना पड़ा पोलैंड को तो उसको यूके उसकी मदद के लिए आएगा। तो पोलैंड के हवाले से जो है वो रशिया और जो नाजी जर्मनी थे वो अपने अपने इन्फ्लुएंस में उसको डिवाइड करना चाहते थे, लेकिन यूके ने इसके साथ कहा कि अगर इसके ऊपर कोई अटैक किया गया, एग्रेशन हुई, तो UK was at that time the super power of the world, तो उन्होंने कहा कि हम इसको डिफेंड करेंगे। तो पोलैंड, पोलिश की जो है वो हमेशा, पोलैंड की अगर आप हिस्ट्री देखें तो उनकी कभी ना जर्मन्स के साथ बनी है ना रशियंस के साथ बनी है। इन्होंने हमेशा जो है अपने आप को कोशिश की है कि किसी तरह से वापस अपनी इंडिपेंडेंट एंटिटी को इन्होंने रिस्टोर करने की कोशिश की है। इसके बाद 2003 के अंदर नासा ने अपना एक टेलीस्कोप था, उसका नाम था स्पिट्जर स्पेस टेलीस्कोप, उसको लॉन्च किया था स्पेस के अंदर twenty fifth of August 2003 को। Twenty fifth of August 2003 को नासा ने लैंड किया स्पिट्जर स्पेस टेलीस्कोप को स्पेस में, और ये आज का सेवन्थ फैक्ट है। और इसके बाद now eighth fact of the day जो हिस्टोरिकल फैक्ट है वो ये कि हरिकेन था कैटरीना नेम का, कैटरीना नेम का हरिकेन था, वो 2005 में पूछा जा सकता है कब आया था फ्लोरिडा में, तो जी 2005 में आया था, लेकिन ये twenty fifth of August 2005 को जिस स्टेट को हिट किया था यूएस की, उसका नाम था फ्लोरिडा। फ्लोरिडा को हरिकेन कैटरीना ने हिट किया था twenty fifth of August 2005 को। सो, यहाँ तक हमने हिस्टोरिकल फैक्ट्स कवर किए, eight facts regarding twenty fifth of August. Now I am moving towards the basically जो बर्थ्स हैं वो कोई इतनी ज़्यादा फेमस नहीं है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त के हवाले से, तो आज हम फाइव इंपॉर्टेंट डेथ्स जो हैं वो देखेंगे ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त के हवाले से, मुख्तलिफ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ के हवाले से। जेम्स वॉट जिन्होंने पैटेंट डिजाइन किया था स्टीम इंजन का और एक इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के अंदर एक बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल भी था, और पावर का जो यूनिट है वॉट, वो इनके ही नेम के एक्रोनिम की वजह से ऐसा यूनिट जो है वॉट रखा गया है। वो उनकी डेथ होती है twenty fifth of August eighteen nineteen को। इसके अलावा माइकल फ्रेडे, फ्रेडे के लॉज ऑफ इलेक्ट्रो मैग्नेटिक और इसके अलावा जो फ्रेडे के लॉ हैं बहुत इंपॉर्टेंट है इलेक्ट्रिकल की फील्ड में। तो माइकल फ्रेडे जो है बेसिकली ब्रिटिश फिजिक्स थे और केमिस्ट थे, उनकी जो डेथ हुई है वो twenty fifth of August 1867 को होती है। तो माइकल फ्रेडे की डेथ कब हुई? ब्रिटिश फिजिक्स और केमिस्ट थे, बहुत फेमस किस्म के, और इनकी जो डेथ है वो हुई है twenty fifth of August 1867 को। और 1867 को अगर इंडो पाक हिस्ट्री के स्टूडेंट्स अपने कान खड़े कर लें और नोट करें कि 1867 को एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ था, और वो इवेंट क्या हुआ था twenty fifth of August eighteen sixty seven में जनरली इवेंट क्या हुआ था, 1867 के ईयर में उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई थी बनारस के प्रोविंस से। सो, ये एक अलग से एक और इंपॉर्टेंट डिटेल है। इसके अलावा 1900 के अंदर twenty fifth of August Friedrich Nietzsche, कोई जो फिलोसफी से जिनका रगबत है, तो आज अगर स्टेटस भी देख रहे होंगे लोगों के तो निट्शे के बहुत ज़्यादा लोगों ने आज स्टेटस लगाए हुए हैं। तो उसकी वजह ये है कि निट्शे की जो डेथ एनिवर्सरी है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को सेलिब्रेट की जाती है, और आज 123 ईयर्स हो गए हैं फ्रेडरिक निट्शे को इस दुनिया से गए हुए, 55 ईयर्स की एज में इनकी डेथ हुई थी। और ये जी फेमस जर्मन फिलोसफर थे, और इनके बारे में लिटरेचर पढ़िएगा ज़रूर अगर आपने फिलोसफी की लिंच पिन्स को समझना है तो निट्शे को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। 25th August 1900 को इनकी डेथ हुई थी। इसके अलावा हेनरी बेकरल जिनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था, और इसके अलावा इन्होंने रेडियो एक्टिविटी डिस्कवर की थी 1908 में इनकी डेथ होती है 25th August 1908। तो इसमें आपको साथ एसोसिएटेड एमसीक्यूज ये आ सकता है कि हु डिस्कवर्ड रेडियो एक्टिविटी, तो उनका नाम जी हेनरी बेकरल है और इनकी डेथ कब हुई? 1908 25th August. इसके बाद नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो कि पहले पर्सन थे जिन्होंने मून के ऊपर लैंड किया था, अमेरिकन थे, और इनकी जो डेथ हुई थी अभी रिसेंटली 11 इयर्स पहले इनकी डेथ हुई है 25th August 2012 को। तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग के बारे में एमसीक्यू पूछा जाता है कि वो उन्होंने मून पे लैंड करने वाला फर्स्ट पर्सन कौन सा था, तो first person who landed on the moon वो नील आर्मस्ट्रॉन्ग थे। और इनकी डेथ कब हुई? इनकी डेथ हुई है 25th August 2012 को। इसी हवाले से मून के ऊपर लैंड करने वाला इंडिया भी पहला कंट्री बन गया जिसने मून के साउथ पोल पे लैंड किया है, और वो और इकोनॉमिकली उसका बजट भी सबसे कम था मिशन का, और वो उसका चंद्रयान 3 मिशन था, उसने कब लैंड किया? उसने जी 23rd August 2023 को लैंड किया है। तो 25th August 2012 को नील आर्मस्ट्रॉन्ग की डेथ होती है और ये जी फर्स्ट पर्सन थे जिन्होंने मून पे लैंड किया था। उम्मीद है आपको आज की वीडियो जो कि एक स्मार्ट वीडियो थी 25th August के हिस्टोरिकल फैक्ट्स के हवाले से, वो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो काइंडली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।